Good morning and welcome back to channel student. तो एक बहुत बड़ा अपडेट आया है क्लास 11th वाले के लिए, ठीक है। एक बहुत बड़ा नोटिस आया है, इसको ज़रूर से देख लीजिए। नोटिस ये रहा है कि 19 तारीख को जो आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है वो हो गया है कैंसिल, ठीक है। जो 19 तारीख को आपका जो जो सब्जेक्ट का एग्ज़ाम था वो दोनों फर्स्ट सीटिंग और सेकंड सीटिंग दोनों कैंसिल हो गया है। कैंसिल होने का कारण तो नहीं बताया गया है, लेकिन एक संभावना हम बता दे रहे हैं। कैंसिल होने के कारण जो भी झारखंड बंदी है 19 तारीख को, वही हो सकता है। बाकी इसमें लिखा गया है कि विज्ञप्ति संख्या उन्नीस दो हज़ार तेईस के क्रम में एतद द्वारा झारखंड राज्य के सभी कोटि के प्लस टू विद्यालय महाविद्यालयों के प्रधानाचार्य, छात्र छात्राओं एवं संबंधित पदाधिकारियों को सूचित किया जाता है कि दिनांक उन्नीस चार दो हज़ार तेईस को दोनों पालियों में आयोजित होने वाली ग्यारहवीं कक्षा की परीक्षा अपरिहार्य कारणवश स्थगित की जाती है। उक्त विषयों की परीक्षा निम्नवत कार्यक्रम के अनुसार आयोजित की जाएगी, ठीक है। तो इसका एग्ज़ाम कब होगा तो इसको हम बता दे रहे हैं। बाकी ये वीडियो को एकदम फटा से शेयर कर दीजिए, आपके जितने भी दोस्त हैं, सर्कल है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैला दीजिए, नहीं तो पता चलेगा कि दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि आज हो गया है अठारह तारीख, बाकी लोग कहीं कल मिस्टेक से ना चल जाए, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर दीजिए ताकि उन लोगों को पता चल जाए कि हाँ एग्ज़ाम कैंसिल हो चुका है। बाकी देखिए एग्ज़ाम का जो डेट रखा गया है कि बीस चार दो हज़ार तेईस को, ठीक है, थर्सडे बृहस्पतिवार को इसका एग्ज़ाम होगा। तो पेपर जो था आपका आ, सब फर्स्ट सीटिंग में देखिए आपका पेपर थ्री ऑप्शनल सब्जेक्ट थर्ड और फोर्थ जिनका है फॉर साइंस एंड कॉमर्स उनका रहेगा, ठीक है। बाकी तो आपको पता ही कितना कितना मार्क्स का क्या है एग्ज़ाम। और पेपर टू जो है सेकंड सीटिंग में होगा, मतलब पेपर थ्री जो है सेकंड सीटिंग में ही रहेगा, ये आर्ट्स के लिए जो इलेक्टिव लैंग्वेज है, ठीक है, इलेक्टिव लैंग्वेज फॉर आर्ट्स। तो वही जो भी है टाइम आपका दो बजे से तीन पंद्रह तक ही है, बाकी तो आप लोग को ये पता ही है, ठीक है। तो ये एकदम क्लियर हो जाइए कि साइंस वाले का और कॉमर्स वाले का फर्स्ट सीटिंग में बीस तारीख को है और सेकंड सीटिंग में आर्ट्स वालों का है, ठीक है, इलेक्टिव लैंग्वेज कैंसिल जो उन्नीस तारीख को हुआ था वही बीस तारीख को एग्ज़ाम हो रहा है, बस एक दिन बाद। और बाकी दिया गया है इसके बारे में कि संबंधित प्राचार्य एवं केंद्र अधीक्षकों को यह निर्देशित किया जाता है कि दिनांक अट्ठारह चार दो हज़ार तेईस को वे अपने संस्थान के नोटिस बोर्ड एवं वर्ग कक्षा वर्ग कक्ष परीक्षा कक्ष के ब्लैक बोर्ड पर इस आशय की सूचना प्रकाशित करना सुनिश्चित करेंगे ताकि संबंधित छात्र छात्राओं को अनावश्यक परेशानी का सामना ना करना पड़े, ठीक है। तो ये है आपका अठारह तारीख का ही, सत्रह को ये आया था, बाकी अठारह को ये पब्लिश है। तो ये झारखंड अधिविद्य परिषद के द्वारा भेजा गया है। तो आप इसको समझ गए हैं, बीस तारीख को ही परीक्षा है। बाकी बस कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, सारे लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल जाए, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तभी आप लोगों को jac board का जो भी स्पेशल नोटिस है, इंपॉर्टेंट नोटिस है, वो सबसे पहले मैं आप तक पहुंचाता हूं। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।